नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूँ विवेक मिश्र। 8 PM news bulletin में सबसे पहले हेडलाइंस पर एक नज़र। हरियाणा सरकार की समय पूर्व रिहाई नीति की न्यायिक समीक्षा के लिए समिति गठित। सीआरपीसी की धारा 433 ए और संविधान के अनुच्छेद बहत्तर व 161 का करती है उल्लंघन। भारत ने अमेरिका में पेट्रोलियम के रणनीति भंडार रखने के समझौता ज्ञापन पर किया हस्ताक्षर। भारत को पेट्रोलियम भंडार बढ़ाने में मिलेगी मदद। तो चलिए बड़ी खबरों के साथ बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। हाल ही में हरियाणा सरकार की समय से पूर्व रिहाई संबंधी नीति को न्यायमूर्ति yu yu Lalit की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने एक बड़ी खंडपीठ को हस्तांतरित कर दिया। दरअसल साल 2019 में संस्थापित हरियाणा सरकार की नवीन नीति के तहत हत्या के एक मामले में आजीवन कारावास की सजा काट रहे पुरुष कैदियों को 75 वर्ष की आयु होने और कम से कम 8 साल की सजा पूरी करने के बाद रिहा कर दिया जाएगा। इस संबंध में न्यायालय ने हरियाणा सरकार को नोटिस जारी कर अपनी नीति को स्पष्ट करने के संबंध में स्पष्टीकरण देने को कहा था। आपको बता दें कि न्यायालय आजीवन कारावास की सजा काट रहे एक मामले पर सुनवाई के दौरान राज्य द्वारा गठित क्षमा नीति के लागू होने के बाद आठ वर्ष की सजा पूरी होने पर रिहा हो गया था। अब न्यायालय की यह खंडपीठ हरियाणा सरकार की इस नई नीति की समीक्षा करेगी कि क्या यह नीति दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 433 ए के विपरीत है या नहीं। आपको बता दें कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 433 ए कहती है कि यदि किसी दोषी को उम्र कैद की सजा हुई है तो उसे कारावास से तब तक रिहा नहीं किया जा सकता जब तक कि वह कम से कम चौदह वर्ष की सजा पूरी न कर ले। ऐसे में हरियाणा सरकार की यह नीति स्पष्ट तौर पर दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 433 ए का उल्लंघन कर रही है। इतना ही नहीं, इस नई नीति से भारतीय संविधान के अनुच्छेद 161 में वर्णित राज्यपाल की क्षमा शक्ति और अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति की शक्ति को भी प्रभावित करती है। आपको बता दें कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद बहत्तर और 161 भारतीय राष्ट्रपति और राज्यों के राज्यपाल को अपराध के लिए दोषी करार दिए गए व्यक्ति को क्षमादान देने का अधिकार होता है। 17 जुलाई को हुए एक आभासी push India strategic energy partnership ministerial आयोजन में केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र और अमेरिका के ऊर्जा सचिव डैन ब्रोइलेट ने अमेरिका की धरती में पेट्रोलियम भंडार पर चर्चा शुरू करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। दोनों देशों ने रणनीतिक पेट्रोलियम भंडार के सहयोग और रखरखाव पर चर्चा शुरू करने के लिए इस समझौते पर हस्ताक्षर किया है, जिसमें सूचनाओं का आदान प्रदान और सर्वोत्तम अभ्यास भी शामिल है।
इस प्रकार की वार्ता से भारत को वैश्विक कच्चे तेल की कीमतों में ऐतिहासिक गिरावट विदेशों में भी सक्रिय रूप से बढ़ाने का मौका मिलेगा। साथ ही इस बैठक में भारत अमेरिका सामरिक ऊर्जा साझेदारी के तहत दोनों देश स्मार्ट ग्रिड, नवीकरणीय ऊर्जा, स्वच्छ ऊर्जा और ऊर्जा के अपरंपरागत स्रोतों पर भी चर्चा करेंगे। इसी साझेदारी के तहत भारत और अमेरिका ने पिछले तीन वर्षों में हाइड्रोकार्बन व्यापार में वृद्धि की है। साल 2019-20 में भारत और अमेरिका के बीच द्विपक्षीय हाइड्रोकार्बन व्यापार 9.2 बिलियन अमेरिकी डॉलर रहा। वर्तमान में भारत और अमेरिका कार्बन कैप्चर, उपयोग और भंडारण पर काम कर रहे हैं। भारत में भंडारण का कार्य ISPRL द्वारा किया जाता है। आपको बताते चलें कि भारतीय सामरिक पेट्रोलियम रिजर्व लिमिटेड यानी ISPRL एक भारतीय कंपनी है जो भारत के रणनीतिक पेट्रोलियम भंडार को बनाए रखने के लिए जिम्मेदार है। इसको तेल विकास बोर्ड द्वारा संचालित किया जाता है, जो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय भारत सरकार के अधीन कार्य करता है। वर्तमान में ISPRL पाँच दशमलव तीन तीन मिलियन टन के आपातकालीन ईंधन स्टोर का रखरखाव करता है, जो 10 दिनों के खपत को वहन करने में सक्षम है। इसके अलावा भारत में कच्चे तेल का भंडारण पाडूर, मैंगलोर और विशाखापट्टनम जैसे तीन भूमिगत स्थानों पर किया जाता है, जो भारत के पूर्वी और पश्चिमी तट पर स्थित हैं। इसके अलावा भारत में दो और पेट्रोलियम भंडार राजस्थान और ओडिशा में स्थापित किया जाएगा। साथ ही पाडूर पेट्रोलियम रिजर्व की क्षमता को दो गुना किया जाएगा। और अब अंत में चलते चलते कुछ छोटी लेकिन महत्वपूर्ण खबरों पर नजर डालते हैं, जिनका सीधा सरोकार आपकी परीक्षाओं से होगा। भारत के दिग्गज पैरा बैडमिंटन खिलाड़ी रमेश टीकाराम का 16 जुलाई को कोविड 19 संक्रमण की वजह से निधन हो गया। वह इक्यावन वर्ष के थे। रमेश टीकाराम को साल 2002 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। उन्होंने साल 2001 में अंतर्राष्ट्रीय पैरा बैडमिंटन खिताब जीतने में अहम भूमिका निभाई थी। साथ ही वह विकलांगों के लिए पैरा बैडमिंटन एसोसिएशन की स्थापना भी किए थे। दुनिया भर में प्रत्येक वर्ष 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला के जन्म दिवस के अवसर पर नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। यह दिवस लोकतंत्र के लिए संघर्ष और दुनिया भर में शांति को बढ़ावा देने में नेल्सन मंडेला के योगदान की स्मृति में मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस दिवस को मनाए जाने का निर्णय साल 2009 में लिया था, लेकिन पहला नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 18 जुलाई 2010 को मनाया गया। रियल मैड्रिड ने ला लीगा फुटबॉल खिताब को जीत लिया है। इस प्रतियोगिता के फाइनल में रियल मैड्रिड ने विलारियल को दो एक से पराजित करके खिताब अपने नाम किया। इस पूरे टूर्नामेंट में रियल मैड्रिड ने सैंतीस में से 26 मैचों में जीत दर्ज किया। रियल मैड्रिड ला लीगा में पिछले तीन सालों में पहला और कुल चौंतीसवां खिताब जीतने में सफल रहे। आपको बता दें कि Real Madrid Spanish football club है, जिसका पूरा नाम Real Madrid Club de Football है। सशक्त अमेरिका भारत व्यापार परिषद यानी यूएसआईबीसी दो दिवसीय इंडिया आइडियाज समिट का आयोजन करेगा, जिसकी थीम कोविड 19 से प्रभावित ग्लोबल सप्लाई चेन है। इसके अलावा इसके एजेंडे में भारत अमेरिका हेल्थ केयर सहयोग और कई अन्य मुद्दे शामिल हैं। इसका आयोजन 21 जुलाई को किया जाएगा। वैज्ञानिकों ने कोरोना वायरस को बेअसर करने वाले दो एंटीबॉडी की पहचान की है। ये एंटीबॉडी दक्षिण अमेरिका के स्तनधारियों लमाओं से प्राप्त किया गया है। इसे कोविड 19 के खिलाफ एक नई चिकित्सा पद्धति को हासिल करने की दिशा में प्रगति के रूप में देखा जा रहा है। इस खोज को Nature Structural and Molecular Biology नामक पत्रिका में प्रकाशित किया गया। इस शोध में आगे कहा गया है कि nano bodies protein ACE2 के साथ अंतःक्रिया रोककर कोरोना वायरस sarc- cov-2 के साथ संक्रमण को रोक सकता है। आपको बताते चलें कि अधिकांश स्तनधारियों की तरह मानव एंटीबॉडी में भी दो श्रृंखलाएँ भारी और हल्की होती हैं, लेकिन लामा जैसे जीव में एक अतिरिक्त एकल भारी श्रृंखला एंटीबॉडी होती है, जिसे नैनोबॉडी के रूप में जाना जाता है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने हांगकांग के खिलाफ दमनकारी नीति लागू करने पर चीन के खिलाफ और मुखर हो गए। उन्होंने चीनी अधिकारियों को अमेरिका में प्रतिबंधित करने के लिए लाए गए एक विधेयक पर हस्ताक्षर किया है। यह निर्णय ट्रंप द्वारा तब लिया गया जब चीन ने हांगकांग में राष्ट्रीय सुरक्षा कानून लागू कर दिया। इस विधेयक के पारित होने से ट्रंप प्रशासन को हांगकांग की स्वायत्तता को खत्म कर रहे विदेशियों और विदेशी बैंकों को अमेरिका में प्रतिबंधित करने का अधिकार मिल जाएगा। आपको बताते चलें कि चीन ने हांगकांग का विशेष दर्जा समाप्त करने के लिए हाल ही में नया सुरक्षा कानून लागू किया। इस विशेष दर्जे पर चीन और ब्रिटेन के बीच उन्नीस सौ चौरासी के समझौते के तहत सहमति बनी थी, क्योंकि हांगकांग पहले ब्रिटेन का उपनिवेश था। इसके बाद साल उन्नीस में अभिव्यक्ति और प्रेस की स्वतंत्रता और रक्षा से संबंधित कानून के साथ हांगकांग साल दो तक के लिए चीन के अंतर्गत आ गया था। अब चीन हांगकांग के सैन्य ताकत के बल पर सारी शक्तियाँ छीनकर चीन में पूर्ण रूप से विलय करना चाहता है। फिलहाल 8 पीएम न्यूज़ के इस बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमको ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए target with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।